माय डियर स्टूडेंट्स, तो फिर से आपका स्वागत है आपके प्यारे से YouTube channel science junction Dhiraj sir पर। और आज के इस वीडियो में हम लोग 2011 में पूछे गए जितने भी हिंदी के प्रश्नोत्तर हैं वो सारे के सारे क्वेश्चंस का संग्रह लेकर के आए हैं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। तो आज के इस वीडियो को बहुत ही इंटरेस्टिंग बनाते हुए, बहुत ही वेल पीपीटी जो है वो तैयार करते हुए और आप सबके समक्ष जो है वो लेकर के आए हैं 2011 में पूछे गए जितने भी प्रश्न हैं बिहार बोर्ड के द्वारा 12th क्लास के एग्जाम में, सारे के सारे प्रश्नों का संग्रह। और उम्मीद करते हैं कि आपका और हमारा साथ जो है वो वीडियो के अंतिम तक बना रहेगा। उम्मीद करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है बच्चों, जो कि 2011 में पूछा गया है। 2011 में पूछे गए प्रश्न में सबसे पहला प्रश्न है कि भगत सिंह जी ने कैसी मृत्यु को सुंदर कहा है। वे आत्महत्या को कायरता कहते हैं। वे क्या कहते हैं? वे आत्महत्या को कायरता कहते हैं। और इस संबंध में उनके विचारों को बताना है कि आखिर भगत सिंह जी कैसी मृत्यु को जो है वो सुंदर कहते हैं। आखिर कैसी मृत्यु है जो सुंदर है। वैसे मृत्यु का नाम सुन करके तो बहुत लोग भयभीत हो जाते हैं। घर में या परिवार में जब कभी भी अगर हम मृत्यु का जिक्र करते हैं तो माताएं बहनें कहती हैं, ए किस चीज़ का बात करने लगे, ये सब बात नहीं किया जाता है, मुंह बंद रखो, दूसरा टॉपिक पर बात करो। लेकिन भगत सिंह जो कि क्रांतिकारी विचारधारा के हैं, आखिर कैसी मृत्यु को सुंदर कहते हैं? तो भगत सिंह के अनुसार कष्ट सह करके एक विशिष्ट और सर्वव्यापी आंदोलन करना महान कार्य है। आप कष्ट अगर सह रहे हैं और कोई एक विशिष्ट आंदोलन का नेतृत्व कर रहे हैं तो वो जो आंदोलन करने का नेतृत्व है वह एक महान कार्य है। विपत्तियों, दुखों, कष्टों और चिंताओं का सहन करते हुए देश के लिए शहीद हो जाना अर्थात मृत्यु को प्राप्त हो जाना ही एक सुंदर मृत्यु है। क्या है? अगर आप कोई देश के हित में, अगर आप कोई राष्ट्र के हित में आंदोलन का नेतृत्व कर रहे हैं और आंदोलन का नेतृत्व कष्ट सहते हुए कर रहे हैं, आप जो है वो विपत्तियों को झेल रहे हैं, दुखों को झेल रहे हैं, कष्टों को झेल रहे हैं और इतना सब कष्ट सहते हुए आप राष्ट्र हित में किसी आंदोलन का नेतृत्व कर रहे हैं और इस दरमियान अगर आपकी मृत्यु हो जाती है, आप शहीद हो जाते हैं, तो ऐसी मृत्यु जो है वो सुंदर मृत्यु है। ये हम नहीं कह रहे हैं, ये भगत सिंह जी कहते हैं। तो ये क्वेश्चन जो है वो 2011 में पूछा गया है। आप इसे अपने नोट्स में जो है वो बोर्ड मॉडल कर लीजिएगा। बाकी इस वीडियो के लिंक के साथ Telegram group में मैं इस टॉपिक का नोट्स भी सेंड कर दूंगा, आप लोग वहां से ये नोट्स ले लीजिएगा, जो भी बच्चे नए हैं जो ऑनलाइन देख रहे हैं। दूसरा क्वेश्चन देखेंगे बच्चों, 2011 में पूछे गए प्रश्नों के संग्रह में ही, लेकिन अभी भी हम देख रहे हैं कि आखिर कैसी जो मौत है, कैसी जो मृत्यु है वह बेहतर मानी गई है। इसको और एक्सप्लेन करेंगे तो विपत्तियां मनुष्य को पूर्ण बनाने वाली होती है। विपत्तियां क्या होती हैं? मनुष्य को पूर्ण बनाने वाली होती हैं और उससे विचलित नहीं होना चाहिए। कई बार जब विपत्तियां सामने आ जाती हैं तो लोग जो है वो विचलित हो जाते हैं, मनुष्य जो है वो विचलित हो जाता है। तो विपत्ति आने पर मनुष्य को विचलित नहीं होना चाहिए। विपत्तियां जो आती हैं वो पूर्ण बनाने वाली होती हैं, परफेक्ट मैन बनाने वाली होती हैं, और हमें उन विपत्तियों में धैर्यपूर्वक उस दिन की प्रतीक्षा करनी चाहिए जिस दिन हमारी कुर्बानी फलीभूत होगी, अर्थात जिस दिन हमारा त्याग, जिस दिन हमारा तपस्या सफल होगा, उस दिन का प्रतीक्षा करना चाहिए। हमें संयम से काम करना चाहिए, धैर्य के साथ आगे बढ़ना चाहिए, हमें शहादत को गले लगाना चाहिए। वह दिन हमारे लिए अत्यंत गौरवशाली एवं महत्वपूर्ण होगा जिस दिन हमें मृत्यु दंड दिया जाएगा। ऐसी मृत्यु सुंदर होगी। ये हम नहीं कहते हैं, ये भगत सिंह जी कहते हैं। भगत सिंह जी कहते हैं कि वह मृत्यु बहुत ही सुंदर मृत्यु होगी जिस दिन हमारी शहादत के लिए जो है वह फांसी का फंदा तैयार किया जाएगा और हम हंसते हंसते जो है वह फांसी के फंदे पर झूल जाएंगे। किस लिए? राष्ट्र हित के लिए। कहते हैं कि विपत्तियां मनुष्य को पूर्ण बनाने वाली होती हैं, उससे विचलित होने की जरूरत नहीं है। विपत्तियां जब हिस्से में आती हैं, भाग्य में लिखा होता है विपत्ति, और जब हिस्से में आती हैं तो उससे घबराना नहीं चाहिए, बल्कि उसका डट के मुकाबला करना चाहिए, उसका डट के मुकाबला करना चाहिए। जो कमजोर पुरुषार्थ होता है वो घबराता है विपत्तियों से। सच है जब विपत्ति आती है कायर को ही दहलाती है। हमारे रामधारी सिंह दिनकर जी ने लिखा है कि सच है विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है, सूरमा नहीं विचलित होते, धीरज धीर नहीं खोते। सूरमा नहीं विचलित होते, धीरज धीर नहीं खोते। विपत्ति जब आती है तो कायर को ही दहलाती है। धैर्यवान पुरुष और मन से बलवान पुरुष कभी भी विपत्तियों में घबराता नहीं है। तो भगत सिंह जी भी कहते हैं कि विपत्तियां जब हिस्से में होती हैं, विपत्तियां जब भाग्य में होती हैं, तो उन विपत्तियों से घबराना नहीं चाहिए, उससे विचलित नहीं होना चाहिए, बल्कि हमें उन विपत्तियों में धैर्यपूर्वक उस दिन की प्रतीक्षा करनी चाहिए जिस दिन हमारी वो तपस्या पूरी होगी, जिस दिन हमारा सारा त्याग बलिदान सफल होगा और हमें शहादत को गले लगाना होगा। वह दिन हमारे लिए अत्यंत ही गौरवशाली, अत्यंत ही गौरवशाली एवं महत्वपूर्ण होगा जिस दिन हमें मृत्यु दंड दिया जाएगा, और ऐसी मृत्यु सबसे सुंदर मृत्यु होगी, भगत सिंह जी ऐसा कहते हैं। नेक्स्ट देखेंगे, इसके बाद वे कहते हैं कि अगर कोई व्यक्ति आत्महत्या करता है तो वो पलायनवाद है। अगर कोई इन संघर्षों से टकरा करके और अपनी हिम्मत को हार जाता है और आत्महत्या कर लेता है, तो आत्महत्या के घनघोर विरोधी हैं भगत सिंह जी। कहते हैं आत्महत्या मत करो, भले ही लड़ते लड़ते, भले ही आंदोलन का नेतृत्व करते करते आप शहीद हो जाओ, वो मंजूर, लेकिन आत्महत्या करना मंजूर नहीं है। तो कहते हैं आत्महत्या जो है वो पलायनवाद है। यदि हम अपने संकल्प से विचलित हो जाते हैं, अपनी असफलताओं से निराश हो जाते हैं तथा आत्महत्या कर लेते हैं, तो यह हमारी कायरता कही जाएगी।
जो कायर होते हैं वही आत्महत्या करते हैं, ये भगत सिंह जी कहते हैं। भगत सिंह जी कहते हैं कि यदि हम अपने संकल्प से विचलित हो जाते हैं, यदि हम अपनी असफलताओं के सामने घुटने टेक देते हैं, अपने हिम्मत को हार जाते हैं, निराश हो जाते हैं तथा आत्महत्या कर लेते हैं, तो यह हमारी कायरता कही जाएगी। भगत सिंह जी सदैव यही समझते थे कि यह भगत सिंह जी सदैव यह समझते थे कि यह जो आत्महत्या है वह सबसे कठोर पाप है, सबसे घृणित पाप है। वह बहुत कम समय के भीतर मर जाएंगे, ऐसा वह सोचते थे, क्योंकि स्वतंत्रता संग्राम के संघर्ष में उन्होंने अपनी संपूर्ण ऊर्जा को झोंक दिया था। भगत सिंह जी ऐसा भी सोचते हैं कि वह मृत्यु को बहुत जल्द प्राप्त कर लेंगे, क्योंकि स्वतंत्रता संग्राम में भारत को स्वतंत्र कराने में उन्होंने अपनी संपूर्ण ऊर्जा को ही झोंक दिया था। राष्ट्रभक्ति का जज्बा उनकी रग रग में व्याप्त था। वे आत्महत्या कायर व्यक्तियों का कार्य जो है वह भानते रहे हैं, बतलाते रहे हैं। भगत सिंह जी के शब्दों में कहा जाए तो विपत्तियों से बचने के लिए आत्महत्या कर लेने से जनता का मार्गदर्शन नहीं होगा, वरन यह तो एक प्रतिक्रियावादी कार्य होगा। उसने कहा था कहानी का सारांश लिखें, यह भी जो है वह 2011 में पूछा गया प्रश्न है। 2011 में बिहार बोर्ड के द्वारा यह पूछा गया प्रश्न है और क्या है कि उसने कहा था कहानी का सारांश लिखें। उसने कहा था कहानी का सारांश लिखेंगे और उसने कहा था कहानी के सारांश में हम लोग लगभग जो निचोड़ है उसको बताने का काम करेंगे। उसने कहा था जो कहानी है वह चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी की अमर प्रेम कथा है और इस कालजयी रचना में प्रेम की शुभ्रता की विवृति हुई है और प्रणोत्सर्ग से इसकी महानता का निरूपण हुआ है। कहानी अमृतसर के भीड़ भरे बाजार से जो है वह चालू होती है। भीड़ भरा बाजार है और वहां से जो कहानी है वह चालू होती है, जहां 12 वर्ष का अल्हड़ लड़का लहना सिंह 8 वर्ष की लड़की बाद में सूबेदार हजारा सिंह की वह पत्नी बन जाती है, को तांगे के नीचे आने से बचाता है। लहना सिंह उस 8 वर्ष की लड़की को तांगे के नीचे आने से बचाता है। कहानी की शुरुआत यहीं से होती है। सौदा लेकर के दोनों साथ साथ चलते हैं, अर्थात बाजार से सामान खरीद करके लहना सिंह और वो 8 वर्ष की लड़की दोनों साथ साथ चलते हैं। कुछ दूर जाने पर लड़का लड़की से मुस्कुरा कर पूछता है कि तेरी कुड़माई हो गई, अर्थात तेरी सगाई हो गई। लड़की धत कह करके शर्मा करके भाग जाती है। लड़की के धत कहने में स्वाभाविक लज्जा के साथ एक प्यारा सा प्रश्न भी है, क्या यह मेरी मंगनी की अवस्था है? यानी लड़की जो है वह सोचती है, धत कह के भागती है तो वह लज्जा की अवस्था में है, वह शर्माती है और उस शर्माहट में ये भाव छुपा होता है कि मैं तो अभी 8 बरस की हूँ, क्या यह मेरी कुड़माई की अवस्था है?
तेरी कुड़माई उन दोनों में बाजा का सिलसिला जो है वह चलता रहता है। यानी तेरी कुड़माई उन दोनों में जो है यह सिलसिला पूछने का चलता रहता है। दूसरे तीसरे दिन सब्जी वाले के यहाँ, दूध वाले के यहाँ अकस्मात दोनों मिल जाते हैं। महीना भर यही हाल रहता है। और लड़का बार बार पूछता है, लहना सिंह बार बार पूछता है कि तेरी कुड़माई हो गई, और लड़की धत कह करके भाग करके चली जाती है। लड़का बार बार पूछता है कि तेरी कुड़माई हो गई, और लड़की हर बार जवाब देती है धत, और फिर वहां से चली जाती है। सारांश हम देख रहे हैं बातचीत अध्याय, सॉरी उसने कहा था अध्याय का। इस घटना के पश्चात प्रस्तुत कहानी में लहना सिंह से भेंट प्रथम विश्व युद्ध के मोर्चे पर होती है। बचपन का दृश्य जो है वो ओझल होता है नजरों से, और युवा अवस्था का दृश्य आता है जहां पर प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जब लहना सिंह युद्ध लाम पर जाता है तो उस वक्त इसके बाद जो है वह भेंट होती है। वह सरकार अर्थात ब्रिटिश सरकार की सेना में भर्ती होकर के अंग्रेजों की तरफ से लड़ने के लिए फ्रांस की धरती पर जो है वह गया हुआ है। सूबेदार हजारा सिंह, जमादार लहना सिंह, वजीरा सिंह और बोधा सिंह के बीच शौर्य, प्रेम, मस्ती आदि की चर्चाएं जो है वह चलती हैं। किनके किनके बीच में चलती हैं? तो सूबेदार हजारा सिंह, जमादार लहना सिंह, वजीरा सिंह और बोधा सिंह के बीच में जो है वो शौर्य का जो है वो चर्चा होता है, प्रेम का चर्चा होता है, मस्ती आदि की चर्चाएं जो है वह चलती रहती हैं, जहां पर वह फ्रांसीसी गोरी मैम का भी जिक्र करते हैं। बोधा सिंह सूबेदार हजारा सिंह का बेटा है, बीमार है। लहना सिंह बोधा सिंह पर पूरा ध्यान देता है, अर्थात जो लहना सिंह है वह किस पर ध्यान देता है? तो बोधा सिंह पर पूरा ध्यान देता है। बोधा सिंह कौन है? सूबेदार हजारा सिंह का बेटा है। सूबेदार हजारा सिंह कौन है? सूबेदारनी की पत्नी है। सूबेदारनी कौन है? वही बचपन में आठ वर्ष की मिली हुई लड़की है, जिससे लहना सिंह बार बार बाजार में पूछता है कि तेरी कुड़माई हो गई। इस सात्विक प्रेम की शुरुआत उसी बाजार से हुई थी, बचपन का प्रेम था। और युवा अवस्था में उसकी शादी जो है वह सूबेदार हजारा सिंह से हो गई, तो वो सूबेदारनी हो गई। और उसका पुत्र बोधा सिंह, बोधा सिंह जो है वो काफी बीमार रहता था, जिसका ध्यान कौन रखता था? लहना सिंह रखता था। उसकी हर कोशिश होती थी कि बोधा सिंह को किसी प्रकार की तकलीफ न हो। बोधा सिंह के प्रति लहना सिंह का यह ममता भरा व्यवहार अकारण नहीं है। छुट्टी के बाद घर से काम पर जाते समय वह सूबेदार हजारा सिंह के यहाँ जाता है और उनके बुलाने पर जब उनके घर वह जाता है तो सूबेदारनी लहना सिंह को पहचान लेती है। सूबेदारनी को याद आता है कि लहना सिंह वही लड़का है जो 25 वर्ष पूर्व अमृतसर में मिला था और बाजार में पूछा करता था तेरी कुड़माई हो गई है। इस प्रकार से जो है वह जो है वो 25 वर्ष पूर्व अमृतसर में मिला था और इस प्रकार से जो है लहना सिंह को जब वह पहचान लेती है तो लहना सिंह से कहती है सूबेदारनी कि मेरा पुत्र जो है, मेरा जो पुत्र है बोधा सिंह और जो सूबेदार जी हैं इनकी रक्षा करना। तो दिए हुए वचन के लिए लहना सिंह अंतिम समय तक, जब तक सांसें चलती हैं तब तक बोधा सिंह की सुरक्षा करता है।
उसका ख्याल रखता है और अंतिम सांस तक सुरक्षा करता है और अंतिम में जो है वह युद्ध भूमि में शहीद भी हो जाता है। नेक्स्ट आगे देखेंगे, आगे है लघु उत्तरीय प्रश्न और लघु उत्तरीय प्रश्न में सबसे पहला जो प्रश्न है ये 2011 में पूछा गया प्रश्न है और बिहार बोर्ड के द्वारा बड़ा ही सुंदर ये प्रश्न पूछा गया है कि अगर हम में वाक शक्ति न होती तो क्या होता? क्या होता अगर हम में वाक शक्ति न होती? तो हम में वाक शक्ति न होती तो मनुष्य क्या हो जाता? गूंगा हो जाता, समग्र सृष्टि ही गूंगी हो जाती, कोई किसी से कुछ कह ही नहीं पाता, इशारों इशारों में बात होता, कोई इशारा समझ जाता तो कार्य को सही ढंग से करता और जब इशारों को नहीं समझ पाता तो कार्य को सही ढंग से संपन्न नहीं कर पाता। तो अगर वाक शक्ति ना होती तो समग्र सृष्टि ही गूंगी हो जाती। तो हम में वाक शक्ति न होती तो मनुष्य गूंगा होता, वह मूक बधिर होता। मनुष्य को सृष्टि की सबसे महत्वपूर्ण देन उसकी वाक शक्ति है। इसी वाक शक्ति के कारण वह समाज में वार्तालाप स्थापित करता है, वह अपनी बातों को अभिव्यक्त करता है, वह अपने विचारों को अभिव्यक्त करता है। जो सुंदर सुंदर विचार आते हैं उसके मन में, जो सकारात्मक विचार आते हैं उसके मन में, उन सभी विचारों को, उन सभी भावों को वह एक दूसरे के समक्ष प्रकट कर देता है। वाक शक्ति है तभी, अगर वाक शक्ति न होती तो यह संभव नहीं होता। यह ईश्वरीय अनमोल दी हुई कीर्ति है। यदि हम में इस वाक शक्ति का अभाव होता तो हम पशुओं की भांति जीवन यापन करते, हम पशु की तरह रहते और जो सुख दुख हम इंद्रियों के कारण अनुभव करते हैं वह वाक शक्ति न रहने के कारण हम कभी कह ही नहीं पाते। जानवरों की तरह दर्द होता रहता, हम रोते रहते। वाक शक्ति है, पीड़ा में है तो हम उसको कहते भी हैं और मन हल्का कर लेते हैं, इलाज करवा लेते हैं अगर ज़्यादा कुछ तकलीफ है तो। अगर वाक शक्ति न होती तो हम केवल जानवरों की तरह जीवन जीते और आंखों से अश्रुधार केवल बहती रहती। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखेंगे कि बापू और नेहरू किस विशेषता का उल्लेख जयप्रकाश नारायण ने अपनी भाषण में किया है। 2011 में पूछा गया ये प्रश्न है कि जो जयप्रकाश नारायण जी हैं वह बापू और नेहरू की किस विशेषता का जो उल्लेख है अपने भाषण में करते हैं। तो जयप्रकाश नारायण जी ने जो है वो अपने भाषण में बापू एवं नेहरू जी की विशेषताओं का उल्लेख किया है। वे कहते हैं कि बापू महान थे, महात्मा गांधी जी महान थे। जेपी जी साफ कहते हैं कि बापू आपकी यह बात हम नहीं मानते हैं। बापू समझाते थे, डायरेक्ट बोलते थे जेपी जी कि बापू आपकी ये बात गलत है, हम इस बात को नहीं मानते हैं। तो बापू जो है उन्हें अच्छे से समझाते थे। उस जमाने में जेपी जी जो थे वो घोर मार्क्सवादी थे, अर्थात जयप्रकाश नारायण जी घोर मार्क्सवादी थे। बाद में लोकतांत्रिक समाजवादी वो बन गए। जवाहरलाल नेहरू जी को वो अपना बड़ा भाई मानते थे, वे उनको भाई कहा करते थे, उनका बड़ा स्नेह था उनके साथ। उन पर उन्हें स्वयं पता नहीं था कि जवाहरलाल नेहरू क्यों उन्हें इतना मानते थे। जेपी उनका बड़ा आदर और प्रेम किया करते थे। अर्थात जयप्रकाश नारायण जी जो है वो किसका सम्मान किया करते थे, प्रेम किया करते थे, किससे प्रेम किया करते थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी से। इसके साथ ही वे उनकी कटु आलोचना भी करते थे, लेकिन जवाहरलाल नेहरू में बड़ा बड़प्पन था। सोच के देखिए, जवाहरलाल नेहरू की आलोचना कौन करते थे? तो जवाहरलाल नेहरू की आलोचना जो है वो लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी करते थे।
कटु शब्दों में आलोचना किया करते थे। लेकिन यही लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी जो जवाहरलाल नेहरू जी हैं, उनको वो अपना बड़ा भाई मानते थे। पर वो बड़ा भाई मानते थे, लेकिन उनकी नीतियों का वह कड़ा आलोचना किया करते थे। और पंडित जवाहरलाल नेहरू जी भी जो हैं वो जेपी जी को, जयप्रकाश नारायण जी को अपना भाई मानते हैं और खूब स्नेह और खूब प्रेम करते हैं। सोचिए कैसा संबंध है। सिद्धांतों की जहां पर बात आती है वहां पर एक दूसरे का विरोध है, नीतियों की जहां बात आती है एक दूसरे का विरोध है। और आज तो तुरंत जो है थोड़ा सा संबंध गड़बड़ होता है तो लोग एक दूसरे को छोड़ देते हैं, त्याग देते हैं, उसे सुधारने की कोशिश नहीं करते हैं। गलती कहाँ हुई है उस बिंदु पर नहीं सोचते हैं, आखिर बात बिगड़ी कहाँ है उस बिंदु पर नहीं सोचते हैं। ध्यान दीजिएगा मैं क्या कह रहा हूं। जिस बिंदु पर बात बिगड़ी है उस बिंदु विशेष पर उनका ध्यान ही नहीं जाता है। ईगो, ईगो सामने आ जाता है। हम गलतियों करें और ईगो सामने आ जाए, फिर संबंध टूट जाते हैं, चाहे वह कितने मधुर भी संबंध क्यों ना हो, क्यों ना किसी के गोद में आप खेले हो, क्यों ना किसी के कंधे पर बैठे हो, वो भी संबंध टूट जाता है। क्यों आ जाता है ऐसा स्थिति? क्योंकि ईगो आ जाता है। और यहां हम क्या देखते हैं, हिंदी साहित्य की कितनी बड़ी सुंदरता है, मानव जीवन की कितनी बड़ी सुंदरता है कि जेपी जी जो है वह जवाहरलाल नेहरू जी को बड़ा भाई मानते हैं, लेकिन जवाहरलाल नेहरू जी की नीतियों के खिलाफ वह कटु वचन बोला करते थे, उनकी आलोचना किया करते थे। और जवाहरलाल नेहरू जी फिर भी जेपी जी को जो है बड़ा प्रेम करते थे, बड़ा जो है उनका आदर करते थे। इसके साथ ही वे उनकी कटु आलोचना भी करते थे, लेकिन जवाहरलाल नेहरू में बड़ा बड़प्पन था, वो इन चीज़ों को बुरा नहीं मानते थे। 2011 में पूछा गया प्रश्न है बच्चों, जितना भी प्रश्न है बड़ा ही सुंदर प्रश्नों का संग्रह है। तो जितना भी प्रश्न आया है वो सारा का सारा बहुत ही बेहतरीन संग्रह किया गया है, आप लोग इसको बड़े ही ध्यान से जो है वो तैयार कीजिएगा। नेक्स्ट है कि मालती के घर का वातावरण कैसा था। मालती के घर का वातावरण कैसा था, ये भी 2011 में पूछा गया प्रश्न है बिहार बोर्ड के द्वारा। तो मालती के द्वारा जो पूछा गया ये प्रश्न है मालती के घर का वातावरण, तो यह रोज कहानी से जो है वह लिया गया है। तो रोज शीर्षक कहानी में प्रख्यात साहित्यकार जो है वो अज्ञेय जी ने एक मध्यम वर्गीय परिवार के अकथ्य बोझिल और प्रेममय या प्रपमय जो है वह वातावरण को बड़ी ही चतुराई से अपने शब्दों में ढाला है। कहानी की नायिका मालती को जो है वह सुबह से लेकर के शाम तक घर के वातावरण में काम करते हुए दिखाया गया है। मालती के घर का वातावरण और उदासी के बीच एक ऐसा भाव उत्पन्न हो रहा है मानो उस पर किसी शाम की छाया जो है वह मंडरा रही हो, और वातावरण बोझिल, अकथ्य एवं प्रपमय बना हुआ है, अर्थात वातावरण जो है वह काफी बोझिल और भयानक बना हुआ है।
नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट है कि तुलसी सीधे राम से न कह करके सीता से क्यों कहलवाना चाहते हैं। तुलसी जो है वह सीधे राम से न कहकर सीता से क्यों कहलवाना चाहते हैं? तो इसका आंसर होगा कि ऐसा संभवतः तुलसीदास जी इसलिए कहना चाहते हैं क्योंकि उनको अपनी बातें स्वयं राम के समक्ष रखने का साहस नहीं हो रहा होगा, वे संकोच का अनुभव कर रहे होंगे। सीता जी सशक्त ढंग से जोर देकर उनकी बातों को भगवान श्री राम के समक्ष रख सकेंगी, क्योंकि सीता जी को वो मैया मानते हैं, अपनी माँ मानते हैं। कहते हैं कि पूछी है सो है कौन, पूछी है सो है कौन, कहीं भी नाम दशा जनाई, कहीं भी नाम दशा जनाई, कबहू कयम्ब अवसर पाई, कबहू कयम्ब अवसर पाई। दीनहीन मलिन अंग, दीनहीन मलिन अंग। और इस तरीके से जो है यहाँ पर हम देखते हैं कि तुलसीदास जी सीधे जो है वो माँ सीता से कहते हैं कि मैं तो दीनहीन हूँ, मैं मलिन हूँ, अंगहीन हूँ, हे माँ आप मेरी बात प्रभु श्री राम तक पहुंचाइए, आप तो मैया हैं, मैं आपका बालक हूँ, बालक की बात पिता के पास आप ही तो पहुंचाएंगी। तो यही कारण है कि तुलसीदास जी अपनी बात जो है वह सीता माँ से किसके पास कहलवाना चाहते हैं? प्रभु श्री राम के पास कहलवाना चाहते हैं। तो सीता जी सशक्त ढंग से अर्थात जोर दे करके उनकी बातों को भगवान श्री राम के समक्ष रख सकेंगी। ऐसा प्रायः देखा जाता है कि किसी व्यक्ति से उनकी पत्नी के माध्यम से कार्य करवाना अधिक आसान होता है। तुलसी जी ने सीता जी को माँ माना है तथा पूरे रामचरितमानस में अनेक बार माँ कह करके ही संबोधित किया है। अतः माता सीता जी के द्वारा वह अपनी बात राम के समक्ष रखना ही उचित समझते हैं, श्रेयस्कर समझते हैं। अगला देखेंगे, नाभादास जी ने छप्पय में कबीर की किन विशेषताओं का उल्लेख किया है। 2011 में पूछा गया प्रश्न है बच्चों, 2011 में यह पूछा गया प्रश्न है कि छप्पय में जो कबीर जी हैं वह किन विशेषताओं का उल्लेख करते हैं। तो अपने छप्पय कविता में नाभादास जी ने कबीर की जिन जिन विशेषताओं का उल्लेख किया है और ध्यान आकृष्ट किया है वह है कि कबीर का व्यक्तित्व अक्खड़ था, उन्होंने भक्ति विमुख तथा कथित धर्मों की खूब धज्जियां उड़ा दी। यह कबीर जी ही थे जो कहते हैं कि कंकड़ पत्थर जोड़कर, कंकड़ पत्थर जोड़कर मस्जिद लियो बनाए, ता ऊपर से बांग दे क्या बहरा हुआ खुदाए। धार्मिक मान्यताओं की धज्जियां उड़ा दी किन्होंने? कबीर जी ने। कहते हैं कि कंकड़ पत्थर जोड़ करके मस्जिद बना ली, मीनारे बना ली, और ऊपर से माइक लगा करके और पूरा जो है वो चिल्ला चिल्ला करके प्रार्थना कर रहे हैं। क्या खुदा बहरा हो गया है? एक तो इतनी बड़ी बड़ी इमारत बना दी, मस्जिद की बात करते हैं, और ऊपर से इतना जो है वो चिल्ला चिल्ला करके माइक लगा करके आप बोल रहे हो, क्या खुदा बहरा हो गया है? प्रार्थना तो चुपचाप करना चाहिए, शांतिपूर्ण तरीका से करना चाहिए। आप जो कह रहे हो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुल रसूल अल्लाह, तो ये तो आपको केवल मन में जो है वो कहना चाहिए, और आप क्या कर रहे हो, चिल्ला करके कह रहे हो। तो केवल इन्होंने मुस्लिम धर्म की धज्जियां नहीं उड़ाई, इन्होंने हिंदू धर्म की भी धज्जियां उड़ाई। इन्होंने क्या कहा कि पत्थर पूजे हरि मिले तो मैं पूजू पहाड़। क्या कहा इन्होंने कि पत्थर पूजे हरि मिले तो मैं पूजू पहाड़। कौन कहते हैं? कबीर जी कहते हैं। धार्मिक भावनाओं की धज्जियां उड़ा करके रख दी। इन्होंने कहा कि हे मूर्ख मानव, तुम पत्थर पूजते हो और पत्थर पूजने से अगर भगवान मिल जाते हैं तो हम पहाड़े पूज देते हैं, भगवान मिल जाए। भगवान ऐसे नहीं मिलेंगे, भगवान इंसान के अंदर है। इंसान के अंदर भगवान देखो, जो गरीब है, असहाय है, जो निर्धन है, उसकी मदद करो, जो जरूरतमंद है उसकी मदद करो, तब भगवान खुश रहेंगे, तब हम मानव सब भी खुश रहेंगे। बस खुश रहेंगे, यही स्वर्ग है, यही नरक है। कौन कहते हैं? कबीर जी कहते हैं। तो इन्होंने जो है वह कथित धर्मों की खूब धज्जियां जो है वो उड़ा दी। कबीर ने धर्म की स्पष्ट व्याख्या की है। उन्होंने योग, यज्ञ, व्रत, दान और भजन के महत्व का सटीक वर्णन किया है। उन्होंने अपनी काव्य कृतियों यानी साखी, शब्द, रमैनी में हिंदू तर्क के बीच समन्वय और एकता का बीज भी जो है वह बोने का कोशिश किया है। कबीर ने धर्म की स्पष्ट व्याख्या की है। उन्होंने योग्य व्रत, दान और भजन के महत्व का सटीक वर्णन करते हैं और अपनी काव्य कृतियों के साथ साथ साखी, शब्द, रमैनी में हिंदू तुर्क के बीच समन्वय और एकता तो स्थापित करते ही हैं, साथ ही साथ कबीर जो है वह पक्षपात नहीं करते हैं। कबीर जी मुंह देखी बात नहीं करते हैं। उन्होंने वर्णाश्रम व्यवस्था की कुरीतियों का भी उल्लेख किया है और सबका ध्यान उस तरफ खींचा है। उन्होंने षष्ठ दर्शन की दुर्बलताओं का पूर्ण जोर जो है वह विरोध किया है, आलोचना की है। उपयुक्त विवेचना के आधार पर कबीर जी का जो व्यक्तित्व है वह प्रखर स्पष्टवादी एवं क्रांतिकारी कवि का है। अर्थात इन्होंने अपने संपूर्ण काव्य में केवल और केवल जो है वह धार्मिक भावनाओं की जो है वो आलोचना की है, धार्मिक षट दर्शनों की जो है वो आलोचना की है और इस प्रकार से यह एक क्रांतिकारी कवि है। नेक्स्ट है कि प्रातः काल का नभ कैसा था। ये जो है वह उषा अध्याय से लिया गया है। 2011 में पूछा गया प्रश्न क्या है कि प्रातः काल का नभ कैसा था। तो प्रातः काल का दृश्य बड़ा मोहक होता है। उस समय श्यामलता श्रेतिमा तथा लालिमा का सुंदर मिश्रण जो है वह दिखाई देता है। रात्रि की नीरवता समाप्त होने लगती है, प्रकृति में नया निखार आ जाता है, आकाश में स्पष्टता आ जाती है, स्वच्छता, निर्मलता और पवित्रता व्याप्त आदि दिखाई पड़ती है। सरोवरों तथा नदियों में स्वच्छ जलों का जो है वह प्रवाह होने लगता है। बड़े आकर्षक तथा मोहक जो है ये सारे दृश्य दिखाई पड़ते हैं। आकाश लीपे हुए चौके के समान पवित्र, हल्की लाल केसर से युक्त सील के समान दिखाई पड़ता है और जल में झलकने वाली गोरी देह के समान दिखाई पड़ता है। और इस प्रकार से जो है वह प्रातः काल का नभ का सौंदर्य वर्णन जो है वह किया गया है। अगला देखेंगे, अगला क्वेश्चन क्या है जो 2011 में पूछा गया है। तो 2011 में पूछा गया प्रश्न है कि हिंदी साहित्य के इतिहास को कितने कालखंडों में बांटा गया है, नामकरण के साथ परिचय दें। तो हिंदी का विकास शौरसैनी अपभ्रंश से माना जाता है। 1000 ईस्वी के आसपास हिंदी दूसरी आधुनिक आर्य भाषाओं के समान अपना अस्तित्व प्राप्त कर चुकी थी। इसका परिमार्जित रूप आधुनिक काल में ही देखने को मिलता है। हिंदी के विकास को तीन कालों में बांटा जा सकता है, आदिकाल, मध्यकाल और आधुनिक काल। आदिकाल 1000 ईस्वी से लेकर के कहाँ तक, 1500 ईस्वी तक, यानी 500 सालों का इतिहास रहा है आदिकाल का। इसके बाद 1500 ईस्वी से लेकर के 1800 ईस्वी तक जो है वो मध्यकाल होता है। 300 साल का इतिहास रहा है हिंदी के मध्यकाल का। और 1800 ईस्वी से लेकर के अध्यावधि तक जो है वो आधुनिक काल है, जो अब तक चल रहा है वो आधुनिक काल है। तो तीन कालों में जो है वह हिंदी को बांटा गया है। नामकरण के साथ परिचय दिया गया। अगला क्वेश्चन है कि जायसी अथवा सूरदास का साहित्यिक परिचय दे। 2011 में यह पूछा गया प्रश्न है। 2011 में यह पूछा गया प्रश्न कि जायसी अथवा सूरदास जी का साहित्यिक परिचय दे। तो सबसे पहले मलिक मोहम्मद जायसी जी का परिचय हम देखेंगे कि मलिक मोहम्मद जायसी जी जो है वो पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में इनका जन्म हुआ और पंद्रह सौ, पंद्रह सौ बानवे से पंद्रह सौ अड़तालीस तक, पंद्रह सौ बानवे नहीं होगा, चौदह सौ होगा, चौदह सौ बानवे से लेकर के पंद्रह सौ अड़तालीस ईस्वी तक तो प्रेम के पीर के ये कवि कहे जाते हैं। मार्मिक अंतर्व्यथा से इनका मन जो है वह भरा हुआ है। यह प्रेम अत्यंत व्यापक, गूढ़ आशयों वाला और महिमामय जो है वह प्रेम की व्याख्या करते हैं। पद्मावत के आख्यान में सजीव कहानी का मर्म स्पर्शी जो है वो वेदनामय रस यह व्यक्त करते हैं और चरित्रों उनके सुलगते दहकते मनोभावों के दुनर दुनर सॉरी दुर्निवार प्रभाव को यह व्यक्त करते हैं। और जायसी जी की जो कृतियां हैं वह हैं पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम, चित्ररेखा, कहरनामा और मसला या मसलनामा। जायसी के माध्यम से हिंदी साहित्य ने न सिर्फ अपने युग में बल्कि युगों के भीतर कड़कती हुई मानवीय विषाद की तस्वीर को देखी और उसमें निष्कलंक आदर्श भी स्थापित की है और बहुत कड़वे यथार्थ को भी मलिक मोहम्मद जायसी जी ने अपनी कविताओं के द्वारा व्यक्त किया है। साथ ही साथ अब जो है वो हम देखेंगे किसके बारे में, तो अब हम देखेंगे सप्रसंग व्याख्या के बारे में। हालांकि अभी हमने देखा जायसी अथवा सूरदास जी का साहित्यिक परिचय, तो जायसी जी का जो है वो हमने देख लिया और सूरदास जी का जो है वो परिचय पिछले वीडियो में जो 2010 का जो है वो उसमें हमने इसका व्याख्या किया है, आप वहां से देख सकते हैं। नेक्स्ट देखेंगे सप्रसंग व्याख्या। तो सप्रसंग व्याख्या जो है वो है कि मृत्यु के कुछ समय पहले स्मृति बहुत साफ हो जाती है, जन्म भर की घटनाएं एक एक करके सामने आने लगती हैं और सारे दृश्यों के रंग साफ हो जाते हैं, समय की धुंध बिल्कुल ऊपर से हट जाती है। इसका जो है वो सप्रसंग व्याख्या करना है। तो पंक्तियों में मानव जीवन की प्रवृत्तियों का मनोवैज्ञानिक जो है वो विश्लेषण अत्यंत सफलतापूर्वक जो है वो किया गया है। क्या किया गया है? मृत्यु के समय या मृत्यु के कुछ समय पहले स्मृतियां बहुत साफ हो जाती हैं। ये सच है। जब व्यक्ति मृत्यु सैया पर होता है तो जीवन भर के किए गए कर्म कांड उसके आंखों के सामने जो है वह झलकने लगते हैं कि उसने क्या सही किया और क्या गलत किया। ये मनोवैज्ञानिक विश्लेषण है और ये सच है, ये सच है। जीवन भर के कृत्य मृत्यु सैया पर आंखों के सामने एकदम झलकने लगते हैं। खास करके उसमें वो कृत्य झलकने लगता है कि आपने क्या सही किया है और क्या गलत किया है। तो सही तो नहीं झलकेगा पर गलत जरूर झलकेगा कि आपने गलत क्या किया है, किसके साथ गलत किया है। और इसी दृश्य का यहां पर वर्णन करना है। उसने कहा था, अध्याय से यह पंक्ति ली गई है। लहना सिंह जब मृत्यु की सैया पर रहता है तो उसको जीवन के सारे दृश्य दिखाई पड़ते हैं, हालांकि उसके अच्छे दृश्य दिखाई पड़ते हैं, अच्छी यादें दिखाई पड़ती हैं। तो वही पंक्ति ये यहाँ पर बताई गई है कि प्रस्तुत पंक्तियों में मानव जीवन की प्रवृत्तियों का मनोवैज्ञानिक विश्लेषण अत्यंत सफलतापूर्वक किया गया है। विद्वान लेखक ने यह बताने का भरपूर प्रयास किया है कि मृत्यु के कुछ समय पूर्व मानव की स्मरण शक्ति अत्यंत स्पष्ट हो जाती है, उसे अपने विगत जीवन की समस्त घटनाओं की स्मृति सहज ही होने लगती है। अतीत के चित्र उसके नेत्र के सामने चलचित्र की भांति जो है वह नाचने लगते हैं। उस पर जमी हुई समय की धुंध हट जाती है। समय के साथ जो स्मृतियों पर धुंध लग जाती है, समय के साथ जो स्मृतियों पर एक चादर सी पट जाती है कि हमें अपने ही किए हुए कृत्य दिखाई नहीं पड़ते हैं। लेकिन मृत्यु सैया पर जब व्यक्ति पड़ा होता है तो वह समय की परत जो धुंध के समान होती है स्मृति पटल पर वह हट जाती है और किए गए कृत्य आंखों के सामने एक पर्दे पर दिखाई पड़ते हैं, अर्थात स्मृति पटल पर झलकते हुए दिखाई पड़ते हैं। यहाँ पर जो लेखक हैं वह कहते हैं कि जो लहना सिंह है जब मृत्यु की सैया पर है तो उसे अपनी स्मृति पटल की झलक जो है वह साफ तौर पर दिखाई पड़ती है। आगे है कि वह उन्हें सहज ढंग से जो है वह देख एवं अनुभव कर सकता है। विद्वान लेखक श्री गुलेरी जी ने उक्त बातें इस संदर्भ में वर्णित की है।
इस प्रकार प्रस्तुत पंक्तियों में मृत्यु के समय में मानव और मन की स्वाभाविक प्रक्रिया का वर्णन जो है वह किया गया है। कथन के अनुसार जमादार लहना सिंह मृत्यु शैया पर अपने जीवन की अंतिम घड़ियां जो है वह गिन रहा है और उस समय उसे विगत संपूर्ण बातें याद आने लगती हैं जो इतनी स्पष्ट हैं कि इससे पहले उसे कभी ऐसी अनुभूति ही नहीं हुई थी। अर्थात उसकी मृत्यु उसके नजदीक थी और उसके सारे कृत्य उसके आंखों के सामने आ रहे थे। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है जो कि 2011 में पूछा गया है बच्चों। 2011 में पूछा गया ये प्रश्न क्या है? तो 2011 में पूछा गया प्रश्न है, सच है जब तक मनुष्य बोलता नहीं तब तक उसका गुण दोष प्रकट नहीं होता है। बहुत ही सुंदर लाइन है। सच है जब तक मनुष्य नहीं बोलता है तब तक उसका गुण और दोष प्रकट नहीं होता है। ध्यान दीजिए, आपके इर्द गिर्द जो भी व्यक्ति है जो कम बोलता है, आप उसका आकलन नहीं कर सकते हैं कि वह कितना खतरनाक है। और जो बोलता है, खुल के बोलता है, अच्छा कृत्य हो तब, बुरा कृत्य हो तब, खुल के बोलता है, तो आप उसका आकलन कर सकते हैं कि उसका चरित्र कैसा है। आप उसका आकलन कर सकते हैं कि उसकी मानसिक संरचना कैसी है, वह किस चरित्र का व्यक्ति है, क्या वह करुणिक व्यक्ति है, क्या वह दयावान व्यक्ति है, क्या वह क्रोध वाला व्यक्ति है। और एक व्यक्ति जो उसके साथ सारी घटनाएं हो रही हैं पर मौन धारण किए हुए है, सबसे खतरनाक है। जब तक व्यक्ति नहीं बोलता है तब तक उसके गुण और दोष का पता नहीं चलता, इसीलिए बोलना चाहिए। देखते हैं प्रस्तुत सारगर्भित वाक्य हमारी हिंदी के पाठ्य पुस्तक दिगंत भाग दो में संग्रहित बातचीत अध्याय शीर्षक से जो है वह ली गई है। और बातचीत जो अध्याय है वह एक निबंध है और इसके रचयिता जो है वह हिंदी के प्रसिद्ध निबंधकार बालकृष्ण भट्ट हैं। बोलने से ही मनुष्य के रूप का साक्षात्कार होता है, बोलने से व्यक्ति का जो है वो आंतरिक चरित्र बाहर आता है, आंतरिक व्यक्तित्व जो है वह बाहर आता है। किसी व्यक्ति के बोलने से ही पता चलता है कि वह किन किन गुणों से संपन्न है, वह किन किन अवगुणों से संपन्न है। और मुख द्वार से निकलते हुए शब्द व्यक्ति की सारी मनोवृत्तियों का कच्चा चिट्ठा खोल करके रख देते हैं और बताते हैं कि व्यक्ति का चरित्र कैसा है। व्यक्ति का जैसा व्यक्तित्व और आचरण होता है उसकी भाषा और बोली भी उसी का अनुगमन करती है। व्यक्ति का जैसा आचरण रहता है वैसी ही उसकी बोली निकलती है। ध्यान दीजिएगा कि उसकी भाषा और बोली उसी का अनुगमन करती है। व्यक्ति का चरित्र जैसा है वैसा ही उसकी भाषा और उसका अनुगमन जो है, उसकी बोली जो है वो उसी का अनुगमन करती है। बाहर से कोई लाख सज्जन दिखे पर यदि वह बातचीत में फूहड़ है तो सज्जन उसे नहीं कहा जा सकता। हमारी भाषा की रचना में हमारे संपूर्ण व्यक्तित्व का जो है वो हाथ होता है। हमारी भाषा या बातचीत में कितनी स्वाभाविकता है, कितनी जो है वह कृत्रिमता है या कृतमता है, यह किन यह कितनी स्वतः स्फूर्त है और कितनी गढ़ी हुई, यह जानने में किसी को देर नहीं लगती है। अगर व्यक्ति का व्यक्तित्व जो है वो अध्यापन का है तो वो उसके आलोक में बातें करेगा। अगर कोई व्यक्ति फूहड़ है तो वह फूहड़ बातें करेगा। अगर कोई व्यक्ति जो है वह छिनैती करने वाला है, बदमाश है, लफुआ है, तो वो उसके बातों से प्रकट हो जाएगा कि वो किस प्रवृत्ति का व्यक्ति है। उसके चरित्र का परिचय उसके मुखारबिंद से निकले हुए एक एक शब्द दे देंगे, एक एक शब्द उसके व्यक्तित्व का परिचय दे देंगे। तो वही चीज यहाँ बताया गया है कि अगर बात में कृत्रिमता होगी, बनावटी शब्द का वो उपयोग कर रहा होगा, तो वो भी पकड़ लिया जाएगा कि ये व्यक्ति एक नंबर का धूर्त है, इसका चरित्र ऐसा नहीं है। तो यह जानने में किसी को देर नहीं लगती। हमारी भाषा और बातचीत यह बता देती है कि हम में कितना पाखंड है और कितनी निष्कपटता है। हमारी बातचीत में हमारा स्वरूप हमेशा सतह पर आकर तैरता रहता है, अर्थात हमारे बातचीत से हमारे व्यक्तित्व का जो प्रदर्शन है वह होने लगता है, हमारा व्यक्तित्व सबके सामने आ जाता है। अनुभवी व्यक्ति शब्दों के प्रयोग और बोलने की भंगिमा से यह स्पष्ट पता लगा लेता है कि हमारे चरित्र के गुण और दोष कौन-कौन से हैं। जब तक हम नहीं बोलते तब तक हमारे चरित्र और स्वरूप के निर्धारण में कठिनाई हो सकती है, पर हम जैसे ही अपनी वाक शक्ति का प्रयोग करते हैं वैसे ही हमारा चरित्र एक तरफा, एक कौंधक के साथ सबके सामने आ जाता है। हम अपने चरित्र को छुपा नहीं सकते हैं। अगर हम जब एक एक शब्द का प्रयोग करने लगे, बोलने लगे खुल करके, तो हमारा चरित्र जैसा है वैसे ही शब्द सबके सामने प्रस्तुत होने लगेंगे, तो हम अपने चरित्र को छुपा नहीं पाएंगे अगर हम बोलने लगे। तो यही सब जो है यहाँ पर बताया गया था कि बातचीत के द्वारा कैसे जो है उसके गुण और दोष का पता चलता है अगर कोई व्यक्ति बातचीत करता है तो। अगला प्रश्न है कि जो रस नंद जसोदा बिलसत सो नहीं तिहु भुवनिया, भोजन करी नंद अचमन लीहो मांगत सूरज उठनिया। क्या कहते हैं? जो रस नंद जसोदा बिलसत, जो रस नंद जसोदा बिलसत सो नहीं तिहु भुवनिया, सो नहीं तिहु भुवनिया, भोजन करी नंद अचमन लीन्हो, भोजन करी नंद अचमन लीन्हो, मांगत सूरज उठनिया, मांगत सूरज उठनिया। प्रस्तुत पद हमारे हिंदी के पाठ्य पुस्तक के काव्य खंड के पद अध्याय से लिया गया है, जो सूरदास जी द्वारा रचित है। सूरदास जी यहाँ कहते हैं कि ओह, श्री कृष्ण को गोद में बैठा करके और नंद बाबा भोजन करा रहे हैं, और नंद बाबा भोजन करा रहे हैं और श्री कृष्ण जी भोजन कर रहे हैं और जूठन जो है वह गिर रहा है। श्री कृष्ण भगवान गोद में बैठे और भोजन कर रहे हैं और बार बार उनका हाथ जो है वह जाता है मिश्री की तरफ, मक्खन की तरफ, बार बार जाता है।
जब भोजन श्री कृष्ण भगवान कर लेते हैं तो अचमन करने के लिए नंद बाबा जाते हैं, हाथ धोने के लिए नंद बाबा जाते हैं। तो उस वक्त जो सूरदास जी हैं वो गिरा हुआ जूठन जो है प्रभु श्री कृष्ण के मुखारबिंद से, मुख से लगा हुआ जो जूठन है वो भूमि पर गिरा हुआ है, उस जूठन को मांगते हैं कि एक बार मैं जूठन खा लूं मेरा जीवन धन्य हो जाएगा। तो कहते हैं कि जोरस नंद जसोदा बिलसत, जोरस नंद जसोदा बिलसत, सो नहीं तिहूँ भुवनिया। भोजन करी नंद अचमन लिनो, भोजन करी नंद अचमन लिनो, मांगत सूरज उठनिया, मांगत सूरज उठनिया। कितना सुंदर कि जो रस नंद जसोदा बिलसत, जो सुख, जो सौहार्द, जो संतुष्टि नंद जी और यशोदा जी को मिल रहा है वो तीनों भुवन में किसी को नहीं मिल रहा है। भोजन करी नंद अचमन लीनो, भोजन करने के बाद नंद बाबा जब अचमन करते हैं, हाथ धोते हैं, तो मांगत सूर जूठनिया, सूरदास जो है वह जूठन मांगते हैं कि जूठन खा करके और मैं जो हूँ वो क्या करूँ, अपने जीवन को धन्य कर लूँ, प्रभु श्री कृष्ण के चरणों में अपने आप को अर्पित कर दूँ। तो क्या है कि प्रस्तुत पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक दिंगत भाग दो के दिंगत भाग दो के सूरदास जी के पद से ली गई है। उक्त पंक्तियों में नंद बाबा के बारे में कही गई है। और जब कृष्ण के साथ भोजन करके नंद बाबा आचमन लेने के लिए जाते हैं तब उस दृश्य को देख करके सूरदास अति प्रसन्न हो जाते हैं, खूब प्रसन्न हो जाते हैं और कृष्ण के जूठन की याचना करते हैं, यानी कृष्ण के जूठन को पाना भी वो सौभाग्य की बात मानते हैं। नेक्स्ट, इस प्रकार से उक्त कविता में महाकवि सूरदास जी जो है वह बाल कृष्ण को भोजन करते समय अनेक मनोरंजक लीलाएं करते हुए वर्णन करते हैं और उस समय की शोभा का वर्णन जो है वो अत्यंत ही युक्ति युक्त तथा रोचक ढंग से वो करते हैं। इस प्रकार कृष्ण की चंचलता, बाल सुलभता, निर्मलता और मनोहारी दृश्यों का वर्णन करके अपने आप को वह सौभाग्यशाली बना लेते हैं। उक्त पंक्तियों में कृष्ण की बाल लीलाओं का लौकिक धरातल पर चित्रण करके सूरदास जी ने सामाजिकता का निर्वहन किया है। अर्थात धरातल पर बाल कृष्ण के लीलाओं का वर्णन करा, वर्णन करना जो है वो बड़ा ही सौभाग्यशाली बात है, ताकि अन्य जनमानस भी उन लीलाओं का दर्शन कर सकें। तो कितना अच्छा लगता है, सुन करके अच्छा लगता है। और सामाजिकता का उन्होंने इसी प्रकार से निर्वहन किया है। मखमल टमटम बल्लम तुरही पगड़ी छत्र चंवर के साथ, तोप छुड़ाकर ढोल बजाकर जय जय कौन कराता है। ध्यान देना, ये अभी जो है वो अध्याय पढ़ाना बाकी है। अभी चूंकि अक्टूबर माह है, नवंबर दिसंबर दो माह है, है ना, नवंबर तक पूरा हिंदी कंप्लीट हो जाएगा। ये अध्याय जो है वो रघुवीर सहाय जी द्वारा रचित अधिनायक अध्याय से ली गई है।
तो अधिनायक अध्याय में रघुवीर सहाय जी जो है वो कहते हैं कि मखमल टमटम बल्लभ तुरही, पगड़ी छत्र चंवर के साथ तोप छुड़ाकर ढोल बजाकर जय जय कौन कराता है। कटाक्ष, कटाक्ष कर रहे हैं कौन? रघुवीर सहाय जी। प्रस्तुत पंक्तियां हमारे हिंदी की पाठ्य पुस्तक दिगंत भाग दो के काव्य खंड से ली गई है, काव्य खंड अर्थात पद खंड से ली गई है और कविता अधिनायक से ली गई है। कवि भारतीय लोकतांत्रिक व्यवस्था पर व्यंग्यपूर्ण कटाक्ष करते हैं। रघुवीर सहाय जी कहते हैं कि लोकतंत्र विरोध वो नहीं है, अर्थात वे लोकतंत्र का विरोध नहीं करते हैं बल्कि लोकतंत्र के मूल्यों से आहत हैं। वे शासकों के उन कारनामों से दुखी हो रहे हैं जिससे अन्याय असमानता को बढ़ावा मिलता है। शासक वर्ग अपने भड़कीले रोब दाब के साथ जो है वह बाह्य आडंबर करके जनता को ही डराता है, अपना गुणगान कराता है और व्यक्ति जब डरपोक हो जाएगा तो वह उसी व्यवस्था में जीने का आदी हो जाएगा। लोकतंत्र में रघुवीर सहाय जी कहते हैं, लोकतंत्र में डरने की जरूरत नहीं है, लेकिन कुछ लोग होते हैं लोकतंत्र में जो अन्याय और असमानता को बढ़ावा देते हैं, जो अन्याय और असमानता को बढ़ावा देते हैं। लोकतंत्र में कुछ लोग होते हैं जो जातिवाद को बढ़ावा देते हैं, भाषावाद को बढ़ावा देते हैं, क्षेत्रवाद को जो है वो बढ़ावा देते हैं। रघुवीर सहाय जी कहते हैं कि शासक वर्ग अपने भड़कीले रोब दाब के साथ बाह्य आडंबर दिखा करके और जनता को डराते हैं, जनता गुणगान, जनता से जो है वह गुणगान कराते हैं। व्यक्ति जब डरपोक हो जाएगा तो वह उसी व्यवस्था में जीने का आदी हो जाएगा और उसमें विरोध करने की क्षमता ही नहीं रहेगी। कवि इस राजनीति से पूरी तरह से जो है वह अवगत हैं। ये जो राजनीति चल रही है, कवि रघुवीर सहाय इससे पूरी तरह से जो है वह अवगत हैं। कवि सामाजिक यथार्थ के प्रति जागरूक रहने के कारण राजनीतिक यथार्थपरता एवं विसंगतियों को चुपचाप देखते रहते हैं, परंतु अपितु उस पर अपनी तल्ख यानी प्रभावी टिप्पणी करते हैं। और यही होना चाहिए, राजनीतिक परिदृश्य को देखने के बाद उस पर टीका टिप्पणी करना चाहिए ताकि राजनायक जो हैं लोकतंत्र के वो उसमें सुधार करें। और यही जो है वह सच्चे लोकतंत्र की खूबसूरती है। लोकतंत्र की खूबसूरती इसी में है कि आप विकास का गान करने वाले किसी व्यक्ति के, राजनेता के, किसी नेता के, राजनायक के कार्यों का उद्भेदन करें और उस पर टीका टिप्पणी करें, क्योंकि आपको स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है, बोलने का अधिकार दिया गया है, विचारों को प्रकट करने का अधिकार दिया गया है। आप क्षेत्रवाद से मुक्त हैं, आप भाषावाद से मुक्त हैं, आप जातिवाद से मुक्त हैं, आप किसी क्षेत्र में जा सकते हैं। ऐसा नहीं है ना कि आप बिहार में हैं तो जा करके और दूसरे राज्य में आप जो है वो अपना घर नहीं बना सकते हैं। झारखंड में जमीन खरीद करके घर बना सकते हैं ना। क्षेत्रवाद से परे हैं क्योंकि हमें आज़ादी मिल गई है। तो उसी की बात जो है वो रघुवीर सहाय जी कहते हैं कि वह केवल जो है वह विसंगतियों को चुपचाप देखते हैं जो राजनीतिक स्वार्थपरता से भरी हुई है, और अपितु उस पर अपनी तल्ख जो है वह टिप्पणी करते हैं, प्रभावी टिप्पणी करते हैं। और इस तरीके से हम लोगों ने आज के इस वीडियो में संपूर्ण प्रश्न जो 2011 में पूछे गए थे, संपूर्ण प्रश्न जो 2011 में पूछे गए थे, चाहे वो लघु उत्तरीय हो चाहे वो दीर्घ उत्तरीय हो, सभी प्रश्नों का संग्रह देख लिया। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो काफी अच्छे से समझ में आया होगा, जितने बेहतरीन तरीके से मैंने कोशिश की है इस एक एक प्रश्न को समझाने की। आप उम्मीद करते हैं कि इसके साथ जो इस पूरे वीडियो का नोट्स है Telegram group में हम डाल देंगे, आप वहां से इसको ले लीजिएगा। जो नए विद्यार्थी हैं अंतिम तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और उम्मीद करते हैं कि आपका और हमारा साथ एग्जाम के अंतिम समय तक बना रहेगा, जब तक कि एग्जाम हो नहीं जाता है। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। दिमाग में रखिए, जम के मेहनत कीजिए, खूब मेहनत कीजिए। ये मेहनत ही है जो एक दिन आपके काम आएगी। दुनियादारी काम नहीं आएगी, रिश्ते नाते काम नहीं आएंगे, आपकी मेहनत आपके काम आएगी। कर्मवीर बनिए, कर्म कीजिए, कर्म से कभी पीछे मत हटिए। आने वाले समय में आपका सर पूरे जिले में नहीं पूरे राज्य में ऊपर होगा, पूरे राष्ट्र में ऊपर होगा। कर्म करने से पीछे मत हटिए, नित्य प्रतिदिन कर्म करते रहिए। और इसी के साथ उम्मीद करते हैं कि आप कर्मवीर बनते हुए आने वाले आगामी 2024 की परीक्षा की तैयारी पूरे जोर शोर से कर रहे होंगे। और इसी तरह का कंटेंट लेकर के आपके साथ कंधे से कंधा मिला करके मेहनत करने की जिम्मेदारी मेरी भी है। ईश्वर अगर चाहें तो स्वस्थ रखें तब तो वीडियो आपके लिए बना पाएंगे, और अगर स्वस्थ नहीं रह पाए तब तो वीडियो नहीं बना पाएंगे। लेकिन फिर भी भरपूर कोशिश रहेगी, जब तक सांस चलती रहेगी तब तक आपके लिए एक बेस्ट कंटेंट लेकर के आते रहेंगे। क्लासेस में जो टॉपिक चल रहा है वो तो चलेगा ही चलेगा, सिलेबस भी कंप्लीट ही होने वाला है, और तब तक जो है वो हम लोग अंतिम प्रहार बैच लेकर के चल रहे हैं। और अंतिम प्रहार बैच का ये आज का दूसरा वीडियो है हिंदी का, और हिंदी के इस दूसरे वीडियो में आप लोग अंतिम तक साथ बने रहे हैं, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ईश्वर आपको स्वस्थ रखे, मस्त रखे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।